अगर आप अपने पैसे निवेश करने की सोच रहे हैं और जोखिम नहीं उठाना चाहते तो एफ डी के अलावा आप पैसे post office saving schemes में भी लगा सकते हैं। पोस्ट ऑफिस की एक ऐसी स्कीम के बारे में आज हम आपको बताने वाले हैं जिसमें कि बैंक से भी यानी कि उस एफ डी से भी ज्यादा ब्याज मिलता है। और हम बात कर रहे हैं post office senior citizen saving schemes की। इस स्कीम में आप एक हजार रुपए से निवेश शुरू कर सकते हैं। इस स्कीम में ज्यादा से ज्यादा तीस लाख रुपए ही निवेश किए जा सकते हैं। इसमें आप साठ साल के बाद सिंगल या फिर जॉइंट अकाउंट ओपन करा सकते हैं और आपको पांच साल के लिए ही निवेश करना होता है। लेकिन आपको ये बताते चलें कि अगर कोई अकाउंट होल्डर इस अकाउंट को मैच्योरिटी से पहले बंद कर देता है तो उसे पेनल्टी देनी होती है। और इस सीनियर सिटीजन सेविंग स्कीम को आप अपने आसपास के किसी भी पोस्ट ऑफिस में जाकर खुलवा सकते हैं। तो चलिए स्कीम से जुड़ी कुछ और इंपॉर्टेंट बातें भी आपको बता देते हैं, जैसे कि अगर मैच्योरिटी पीरियड पूरा होने से पहले अकाउंट होल्डर की मृत्यु हो जाती है तो फिर अकाउंट क्लोज कर दिया जाता है और इसकी सारी रकम नॉमिनी को दी जाती है। इसके साथ ही स्कीम में कई तरह की छूट भी दी गई है, जैसे कि अगर आप रिटायर्ड सिविलियन एम्प्लॉय हैं तो आप पचपन साल से साठ साल के बीच हैं तो आप इसमें अपना अकाउंट खुलवा सकते हैं। लेकिन ये निवेश आपको रिटायरमेंट के एक महीने के अंदर करना होगा। और हाँ, रिटायर्ड डिफेंस एम्प्लॉयज हैं तो आप पचास साल से साठ साल के बीच भी इसमें अपना खाता खुलवा सकते हैं। वहीं अगर बात इंटरेस्ट रेट्स की करें तो स्कीम में ग्राहकों को आठ दशमलव दो फीसदी का इंटरेस्ट मिलता है और ये ग्राहकों को तिमाही आधार पर मिलेगा। वहीं अगर इसकी तुलना फिक्स्ड डिपॉजिट यानी कि एफ डी पर मिलने वाले ब्याज से करें तो देश के कई बैंक सीनियर सिटीजन्स को एफ डी पर सात से साढ़े सात फीसदी के बीच में ही इंटरेस्ट दे रहे हैं। बैंकों के एफ डी रेट्स पर अगर नजर डालें तो देश का सबसे बड़ा bank S B I senior citizens को पांच साल की एफ डी पर सात दशमलव पांच फीसदी का ब्याज दे रहा है। वहीं आई सी आई सी आई बैंक भी सात दशमलव पांच फीसदी का ब्याज दे रहा है और पी एन बी की बात करें तो वो सात फीसदी और H D F C bank भी सात दशमलव पांच फीसदी का सालाना ब्याज ही दे रहा है। Post office senior citizen saving scheme में अकाउंट होल्डर को टैक्स बेनिफिट्स भी मिलते हैं। इसमें निवेश करने वाले व्यक्ति को income tax act section अस्सी सी के तहत डेढ़ लाख रुपए तक की सालाना टैक्स छूट भी मिलती है। तो अगर आप भी अपने पैसे निवेश करना चाहते हैं और उन्हें सेफ रखना चाहते हैं और कोई सेफ ऑप्शन ढूंढ रहे हैं तो ये एफ डी से भी ज्यादा इंटरेस्ट देने वाला ऑप्शन जरूर हो सकता है। तो ऐसी ही वीडियोस के लिए हमें लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।